आज भी इसकंद पुरान कती है कि भागवान शंकर ने अनपूर्णा के दर्वाजे पर पहुचकर जब काशी में धिच्छा मंगी थी तो अनपूर्णा ने कहा था ए शंकर उस गरिब से गरिब गती का भी भंडार भरते रखोंगी बस एक गलती नहीं होना चाहिए कि जहां भोजन बने उस इस्थान पर बेट कर उस इस्थान पर घड़े होकर भोजन बनाते समय उस भंडार ग्रह में भूता नहीं होना चाहिए तो तुम्हें भर्दूं की भंडार है, जिस प्लेक्टाम पर खड़े होके माता है बोजन बनारती, सब्जी बजारती, महीं पर हाथ में लेके चक लेके, अरियो जगदंबार, फिचार तो करो, भले तुम भगवान को भोग नहीं लगारी पर पती तो परमेश्वर है, भले जो सास रहती है, वो भी तो मा हैं, जो पिता रहता है, वो भी तो बद्री ना रहन है, मारत, फित फित क्यों, शकर भी बनाना है, तो भी तुमारे घर में स्वाद नहीं रहेगा, और जिस मंदिर में, आश्रम में, भंडारे में, जब तक भगवान का भोग नहीं लगता, तक तक चखा नहीं जाता, चाहे नमक डला, ना डला, मिर्ची डली, ना डली, सक्कर डली, ना डली, भंडारे के भोजन में, जो मिला दिया, आकरी में फिर भगवान में अगर पालिया, तब चखा गया, कि अब भोजन में स्वाध है, कि नहीं है, तो कभी अनकूर्ट की जो स क्या होग यह क्यों कि वहां अनपुना स्यम देने के लिए तयार अखड़ी है और हमारे घर में तुम चक चक के बना रही है तो बाटल में से दो गूल तफका के पहले रही है ठाच लेगा हो बाहर चक सकते हो बाहर जाकर पाओ फिर बच्चे के लिए दूद में शक्कर मिला चाय बनाते होगे, गेस के उपर चाय रखी है, मैं उकल रही, मैं सिर्ट चाय की चन्वी से लेके, फिर चकल, केसे आए वे अनपूर्णा ये तो बताव, लोग करते हैं हमारे घर में सारा सुखे गुरुजी और सांती नहीं है, हमने सांती नहीं जाने चलिए किचीन में किच किच बरा आ गई, चांती कहां से होगी, आइतना किच किच बरा हुआ है, प्रेम तरुना आवास कर लेका, इसने है समरकन समाप्त हो, लड़का और लड़की का विभाह नहीं हो रहा, बहुत हतास हो गए, परिशान हो गए, विभाह संबंद जमी नहीं रहा, किसी भी कि उसमें रख लो, पीले कपड़े से मुख मन दो, उसका पूजन करो, बुद्वार के दिन भी, और गुरुबार के दिन, उसका पूजन इसनान करने के बात करना, पर घर में केसी से बात मत करना, मुख से शब्द मत, मुख जूटा मत करना, पूजन करने के बात, उल्टे ह बिवासंबन पक्का हो जाता है जिस नारी का रजोधर्म रजोधर्मत के अंतरगत नारी को जो परिशानियां होती है कोई के आठ दिन पहले, चार दिन पहले, तीन दिन पहले कही न कही रजो धर्म के अंतरगत, जो बिमारियां होती है उसके लिए महाराज साथ चने की डाल के डाने तुलसी महाराणी के सामने कटोरी में रख कर तुलसी के तीन पत्ते उसमें डाल कर अपनी मनों कामना करकर तुल्सी में तीन बार जल छोड़कर वो तुल्सी और वो चने की दाल ले जाएं और उसको दीरे-दीरे करकर एक-एक करकर सुबह शांग दो पहना उसको खा लीजिए रजो धर्मस से जुड़ी हुई परिशानी समाव कोई सहज नहीं है मारा चने की दालत अब अच्छान बर्णन फिर किया गया मान लो कोई प्लाट है कोई प्रापर्टी है कोई यमीन है कोई जाजार दर नहीं दिख रही बहुत परसान हो गये रापो करोड़े रूप गये और ये प्रापर्टी भिके तब तुम उगरो तो उसके लिए चने की दाल को एक प्रापर्टी जो जगा बेजना है उसके ग्रहा काना चालू हो जाएंगे और वो प्रापर्टी शिक्र दिख जाएगे आपने कामना के अनुसार रोगे कितने मैं आपको बेचना अपने अनुसार मारा चने की दाल स्वर्ण दान के बरावारे चने की दाल को सहज नहीं समझा जाएगा गुरु भप्ति के लि जिस जमीन में प्रापर्टी के अंतरगत नहीं लाब नहीं मिल रहा हो जो जमीन की दलाली का नाम करते हैं जमीन बेच राते हैं खरीद रहाते हैं और कोई लाब ही नहीं मिल रहा है कई दिनों निकाल दिये सान निकाल दिये कोई लाब नहीं हुआ तो निपेदन है चंकर बगवान के मंदिर में श्रीलिंग पर 108 चने के डाल समर्पित करो उस 108 चने की डाल को प्रदोश के दिन शाम के समर्पित करकर उस दाल को उठातर लिया जेब में पीरे रुमाल के साथ उसको बांग कर रखनो किसी प्रापर्टी का सोधा कराने जा उसको पटक कर लेकर जाओ आपके लाब होना चालें सोधें होने चालें आपको कमीशन मिलना चालें करना आपको है कोई भी चीज जो भगवान को समर्पित हो रही है उसमें कोई चीज में सहजता नहीं हो सकती विश्यता का भाव रहता उसके अंदर सुख का भाव रहता उसके अंदर सुख का नुब साथ चने की दाल के दाने लेना साथ और आपके घर में कोई शंकर जी का शिविलिंग हो उसके एकक करकर श्री शिवाय नमस्तु भ्रम टेकर चड़ागे दो मिनित तक शंकर के शिविलिंग को देखना बिल्कुल दोनो आखोसे बिल्कुल देखना अच्छे से और उस चने की दोने ये तुन धिविधन करूंगा विश्वास का पहला शर्दे विष्व और दूसरा सर्दे आस तो विष्व को त्याग कर आश लगा कर शिर के चड़नार्विलिंगा इंद में देख चने की दाल श्री हनमान जी महाराज को विश्मान कराती महाराज प्रदप पिर चने आश हो गए बहुत परिशान हो गए और आज मन रो रहा है कुछ मतर एक कम कर पसके वले कम आवला हो बढ़ हो पीपल हो कोई भी एक ब्रच के नीचे बेट कर एक पर्थर रखकर सामने छोटा सा उसके जल चणा कर एक घीका दिया सामने लगा दो ठोड़ी देर बेट कर आप घर आओगे ना आप खुशी का इस्मर्ण हो तो दुख चला जाए सभा मन में दुख है वो थोड़ा कम हो रदय चित्त में पर्मातमा शिवा सुक प्रदान करा हो अताल म्रत्य वो मरें जो ताम करे चंडालता काल उसका क्या विगाड़े जो भक्त हो महां कालता शिव तो प्रते हैं मंदिर जाते हमारा काम नहीं होता हम बहुत समय से अगर रत्ती लगा रहे हमारा काम नहीं हुआ हम दिला लगाते हमारा काम नहीं हुआ हमने उपास करा हमारा काम नहीं हुआ हमने चतूर्थी करी पंचनी करी हमारा काम नहीं हुआ हमारा निवेदन उसका दर गयी तो अपनी तो फ्रिष्टी ही समय किसी गुरू के दर्वाजे पर जाकर कुछ पूछना नहीं अपने को गुरू की त्रस्टी पड़ गई नहीं का और बहुत ध्यान दीजिए मारत अगर कोई काम अटक रहा है नहीं हो रहा बहुत प्रयास करा तो भगवान शंकर के मंदिर में पांच बेल पत्र चड़ाईए और शंकर भगवान की जो छोटी लड़की है अशुक सुंद्र यापको बताया था ना अशुक सुंद्री का इस् सफल होना प्रारम हो जाए तेरे दर्वार की बाबा मेरा ली शान देखी है तुझे नहीं देखा पर जोली भरी देखी है